सावन सोमवार के दिन पानी में दूद्व काला तिल डाल कर श्रिवलिंग का अभिशेक करें सावन सोमवार का व्रत रखते हुए इस दिन 21 दिल पत्रों पर चंदन से ओम नमर्चिवाय लिख कर श्रिवलिंग पर चड़ाएं इससे आपकी सभी मनो कामनाय भोलिनात पूरी करेंगे यदि आपके विवाह में अर्चन आ रही है तो सावन सोमवार के दिन में रोज श्रिवलिंग पर कैसर मिला हुआ दूद चड़ाएं इससे जल्द ही आपके विवाह के योग बन सकते हैं सावन में रोज नंदी को हराचारा खिलाएं इससे कश्टो का निवारण होगा जिवन में सुक्सम्रद्धी आएगी और मन प्रसन रहेगा सावन में गरिबों को भोजन कराएं इससे आपके घर में कभी अन्न की कमी नहीं होगी तथा पीत्रों की आत्मा को शांती मिलेगी सावन सोमवार के दिन पूजा करते समय मंदीर में कुछ देर बैच कर मनही मन में ओम नमर्शिवाय मंत्र का जाब जरूर करें कुछ इस प्रकार है शिव पूजा सामगरी पूश्प पंच पल पंच मेवा रत्न सोना चांदी दक्षिना पूजा के बर्तन खुशासन दही शुब्द घी शहत गंगाजल पवित्र जल पंच रस एत्र गंधरोली मोली जनेवू पंच मिस्ठान विलपत्र धतूरा भांग बैर, आम्र, मंजरी, जोकी बाले, तुल्ची दल, मंदार पुश्प, गाई का कच्चा दूद, इख का रज, कपूर, धूप, दीप, रुई, मलियागिरी, चंदन, शिव मापार्वती की शिंगार की सामगरी आधिका उप्योग करें झाले, जोकी झाले, वी हैंपरी, टुल्ची दल, मंदार भावती की शिंगार पुल्ची द बाले, ग्रावती की शिया इंवारी आधिका आधिका उप्योग वक।